मिमान सा हिष्ट्री चलिए दोस्तों आज अम आपको ले चलते हैं उस मिदान में जहाँ पर महाना प्रताप और मान सिंग के मद्ध युद्ध हुआ था रक्त तलाई वह शेत्व जहाँ पर 21 जून 1586 को भारती इतियास का सबसे प्रसिद युद्ध लड़ा गया था दोपर तक चला ये युद्ध जिसमें मुगलों को पीछे हटना पड़ा था क्योंकि इसमें महाना प्रताप और उनकी सेना ने जिस बहादुरी का परिचे दिया वह आज भी इतियास के पन्नों में दर्ज है देखिए यह है रक्त तलाई का मेदान जो की बनास नदी के दूसरे किनारे पर इस्ति थे इसी मेदान में महाना प्रताप और मिर्जा राजा मान सिंग के सेना आपस में लड़ी थी का जाता है कि यह मेदान सेना के रक्त से जब लाशों का धेर यहां पर बिच गया तब बारिश हुई बिन मोसम बारिश हुई तब उस बारिश से यहाँ पर खून से नाला चलना शुरू हो गया जिस कारण से इसका नाम और एक तालाब का रूप ले लिया जिस कारण से इसका नाम रक्त तलाई पड़ा है चारो तरफ यह जो शेत्र है वो मेवाड के गोरव को अपने आप में समेटे हुए है सामने ही आपको ग्वालेर के नरेश की जो छत्रियां दिखाई दे रही है वह उनकी वीरता का प्रदेशन करती हुए प्रतित होती है का जाता है चलिए अब मैं कुछ यहाँ पर उस युद्ध के बारे में आपको बताने वाला हूँ का जाता है कि 3 अप्रेल 1576 को शाई सेना जो मान सिंग के साथ थी अजमेर से रवान होती है उनका पहला पड़ाव मांडलगड में हुआ था दो माह तक वहीं पर रहे तता उसके बाद वा आगे नाद्वारा से लगबक खमनोर के मुलेला नामग गाओं के पास साकर उन्होंने अपना पड़ाव डाला और उदर उस शाई सेना के आग्मन की सूचना महाना प्रताब को हुई और वो भी आ गए महाना प्रताब कुम्बलगर से गोगुंदा की ओर चले आए और वहाँ गोगुंदा और खमनोर के पाड़ियों के मद्द इस्थित हल्दी गाटी नामक तंग गाटी में अपना पड़ाव डाला इस गाटी इसमें एक बार में एक आदमी एक ही गुरसवार प्रवेश कर सकता था इसलिए सेनिकों की कमी होते हुए भी महाना प्रताब के लिए ये एक सर्वोत्तम इस्थान था का जाता है कि दोनों ही सेनाए हल्ली गाटी में लगे शिलाले के अनुसार 18 जून पर गोपिनाज शर्मा के अनुसार 21 जून को आमने सामने हुई राजपुतों ने मुगलों पर पहला प्रहार इतना जोड से किया कि वह जान बचाते हुए भागे मुगल इतियासकार बदायूनी भी स्वयम मुगल सिना के साथ था उसने भी यही स्युकार किया है और वह भी युद्ध से भाग खड़ा हुआ था मुगलों का जो रीजर फोर्ज का जो प्रवारिता मेतर खा उसने जुटी अफ़ा फेला दी के शाई सिना आ गई है और उसके साथ स्वयम अकबर भी आ चुका है प्रतम प्राहार में जो राजपूती सिना जीत चुकी थी वह खुले मिदान में आ चुकी थी और वही खुला मिदान आपके सामने है रक्त तलई और इसी युद्ध में सबसे पहले हाथियों का युद्ध हुआ था हाथियों के चिंगार से ये सारा युद्ध स्थल गूंज उठा था हाथियों के युद्ध के बाद उसके बाद फिर माना परताप और माना परताप और अन्य राजपुतों का युद्ध शुरू हुआ तो इस तरह से ये रक्त तलाई का युद्ध था रक्त तलाई के मिदान में माना परताप के और मान सिंग के बीच में युद्ध हुआ आगे की कहानी हम आगे चल कर बताते रहेंगे इसी तरह से जुड़े रहिए मिमान सा हिष्ट्री के साथ में यह हमने बात की तिरक्त तलही की आगे हम सब की बात करेंगे जोईन अस ठेंक यू वेरी मच